हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का B.Ed course के number one channel mission one way में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे दिव्यांग के प्रकार, यानी दिव्यांग बच्चे कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में बात करेंगे, जिसको इंग्लिश में हम लोग Types Of Handicapped भी कहते हैं या टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटीज़ भी कहते हैं। इसको हम लोग विकलांगता के प्रकार भी कर सकते हैं, क्योंकि दिव्यांग को हम लोग विकलांग भी कहते हैं। इससे पिछले वीडियो में हम लोग दिव्यांग बच्चों को देखे थे और विकलांग को भी उसी को देखे थे, ठीक है। दिव्यांग बच्चे का अर्थ और परिभाषा को देखे थे। जो दोस्त मेरे इस चैनल पर न्यू आए हैं प्लीज़ वो सब्सक्राइब करें और सभी B.Ed के दोस्तों तक शेयर करें, ताकि इस चैनल के माध्यम से सभी टॉपिकों को बहुत ही आसान और सरल भाषा में अच्छे नोट्स के साथ प्रोवाइड किया जाता है। अगर यदि आप लोग को इसी तरह का टॉपिक अगर pdf चाहिए तो आप लोग जो है इस नंबर पर वाट्सअप कर सकते हैं, जिसमें आप लोग को जो है pdf प्राप्त हो सकता है, या इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहाँ पे आप लोग वाट्सअप नंबर के थ्रू जो है आप लोग pdf मंगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आइए शुरू करते हैं दिव्यांग के प्रकार, यानी Types Of Handicapped. ठीक है, तो दिव्यांग के जो प्रकार होते हैं वो दो तरह से रखा गया है दिव्यांग के प्रकार को। एक रखा गया शारीरिक दिव्यांग, ठीक है, और दूसरा रखा गया मानसिक दिव्यांग, ठीक है। यानी कि शारीरिक रूप से जो व्यक्ति ग्रसित होते हैं उसको हम लोग शारीरिक दिव्यांग कहते हैं, और जो मानसिक रूप से ग्रसित होते हैं उसको हम लोग मानसिक दिव्यांग कहते हैं, ठीक है। तो शारीरिक रूप से कौन-कौन से व्यक्ति ऐसे हैं जो शारीरिक रूप से दिव्यांग होते हैं, उसमें से पहला है दृष्टि विकलांगता। जो व्यक्ति देखने, देखने संबंधी किसी प्रकार की समस्या होती है तो उसको हम लोग दृष्टि विकलांगता कहते हैं। दूसरा में है वाणी विकलांगता। वाणी विकलांगता मतलब किसी व्यक्ति को बोलने में संबंधित समस्या होती है, है ना, तो उसको हम लोग वाणी विकलांगता कहते हैं। श्रवण विकलांगता, वैसे व्यक्ति जिसको सुनने संबंधी समस्या होती है उसको हम लोग विकला-, श्रवण विकलांगता कहते हैं। और लास्ट में एक शारीरिक बाधिता, मतलब वैसे व्यक्ति जिसमें शरीर में किसी प्रकार का रोग या फिर किसी प्रकार की जो बीमारी होती है उसको हम लोग शारीरिक बाधिता कहते हैं। तो ये हम लोग शारीरिक दिव्यांग के प्रकार देखे, ठीक है। उसी प्रकार फिर मानसिक विकलांग के भी दो प्रकार होते हैं, जिसमें अधिगम असमर्थ मतलब सीखने संबंधी विकला-, विकलांग हो गया, मतलब ज-, बच्चे जो है समझ नहीं रहे हैं, तो इस तरह के हम लोग विकलांगता को हम लोग अधिगम असमर्थ कहते हैं, यानी कि बच्चे जो है सीखने में असमर्थ हो रहे हैं, ठीक है। दूसरा हमें मंदबुद्धि बालक, ठीक है, मंदबुद्धि बालक को भी हम लोग मानसिक विकलांगता में रखेंगे। आइए दोस्तों एक एक करके सबका हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो पहले हम लोग देखेंगे शारीरिक विकलांगता, ठीक है। शारीरिक विकलांगता इसको हम लोग देखते हैं। यदि कोई बालक शारीरिक रूप से देखने, बोलने, सुनने, चलने में कठिनाई उत्पन्न होती है तो उसे शारीरिक विकलांगता कहते हैं। मतलब शरीर से संबंधित किसी प्रकार का अगर बीम-, बीमारी या रोग होता है उस बालक को, तो उसको हम लोग शारीरिक विकलांगता कहते हैं, यानी फिजिकल हैंडीकैप्ड कहते हैं, ठीक है। यानी कि उसको देखने संबंधी, बोलने संबंधी, सुनने संबंधी या चलने संबंधी किसी प्रकार की दिक्कत होती है तो उसको, उस बालक को हम लोग शारीरिक विकलांग बालक या शारीरिक दिव्यांग बालक कहते हैं, ठीक है। शारीरिक विकलांग को हम लोग चार भागों में बांटे हैं, ठीक है।
पहला है दृष्टि विकलांगता, जिसको हम लोग visual disability कहते हैं, ठीक है। दूसरा में वाणी विकलांगता यानी speech disability कहते हैं। तीसरा में श्रवण विकलांगता यानी कि hearing disability कहते हैं। और चौथा में है शारीरिक विकलांगता यानी कि फिजिकल डिसेबिलिटी कहते हैं। तो इस प्रकार हम लोग शारीरिक विकलांग यानी दिव्यांग को जो हम लोग चार भागों में बांटे हैं, एक एक करके सबको देखते हैं कि कैसे पहचानेंगे कि ये बालक दृष्टिबाधित है या फिर जो है वाणी से विकलांग है या श्रवण से विकलांग है, शारीरिक रूप से विकलांग है। तो आइए इसको हम लोग देखते हैं और भी। तो इसमें पहला है दृष्टि दृष्टि विकलांगता पहला, ठीक है, यानी विजुअली डिसेबिलिटी। दृष्टि विकलांगता से तात्पर्य है वैसे बच्चे जिनकी आंखों की रोशनी जन्म से या किसी कारणवश दुर्घटना, चोट, बीमारी के कारण पूर्ण रूप या आंशिक रूप से चली जाती है, तो ऐसे बच्चे जो को जो हम लोग दृष्टि बाधित बालक कहते हैं यानी दृष्टि विकलांगता कहते हैं। वैसे बालक जिनकी आंखों की रोशनी चली गई हो या किसी कारणवश दुर्घटना, चोट, बीमारी के कारण उनको जो है दिखाई नहीं दे रहा या आंशिक रूप से उनसे दिखाई नहीं दे रहा है यानी कम मात्रा में या फिर जो है पूर्ण रूप से वो क्या हो, अंधा हो, तो ऐसे बालकों को हम लोग दृष्टि विकलांगता यानी कि विजुअली डिसेबिलिटी बालक कहते हैं। तो ऐसे बालकों को शिक्षा से वंचित न रहने के लिए विद्यालय में विशेष प्रकार की व्यवस्था की जानी चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद है वाणी विकलांगता। वाणी विकलांगता का मतलब हुआ speech disability, ठीक है। वाणी विकलांगता तात्पर्य वैसे बालक जो बोलने संबंधी दोष जैसे रुक रुक कर बोलना, हल्क हकला कर बोलना, उच्चारण संबंधी दोष पाया जाता हो तो उसे वाणी विकलांगता बालक कहते हैं। मतलब ये हुआ कि वैसे बालक जो रुक रुक के बोलता हो, है ना, या हकला कर बोलता हो या फिर उसको उच्चारण संबंधी जो है बोलने में दिक्कतें आ रही है, समस्या आ रही है, तो ऐसे बालकों को हम लोग वाणी संबंधी जो है समस्याग्रसित बालक कहते हैं या वाणी विकलांगता युक्त बालक कहते हैं, ठीक है। ऐसे बालक ऐसे बालक जन्म से या जन्म के पश्चात दुर्घटना, चोट या बीमारी की वजह से हो जाते हैं। या तो ऐसे बालक जो है जन्म से भी जो है ऐसा हो सकता है इनमें, या फिर जो है किसी कारण से दुर्घटना या चोट या फिर किसी प्रकार की बीमारी होने से भी जो है ऐसे बालकों की वाणी जो है चली जाती है। तो ऐसे ऐसे व्यक्ति या बालकों को हम लोग वाणी विकलांगता युक्त बालक या फिर व्यक्ति जो है कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग आएंगे श्रवण विकलांगता यानी कि hearing disability. श्रवण विकलांगता का मतलब हुआ श्रवण विकलांगता से तात्पर्य जिनकी सुनने की क्षमता नष्ट हो जाती है। कुछ बच्चे आंशिक पूर्ण रूप से श्रवण बाधित, आंशिक का मतलब कम होता है, पूर्ण रूप से मतलब पूरी तरह से, है ना। तो यानी कि वैसे बालक जिसको सुनने संबंधी जो है समस्या होती है, यानी कि उसको सुनने सुनाई नहीं देता है, या तो कम मात्रा में सुनाई देता है या फिर जो है पूर्ण रूप से नहीं सुनाई देता है, तो ऐसे बालकों को हम लोग श्रवण विकलांगता कहते हैं। इन्हें बोलने में भाषा का सामना करना पड़ता है। इन्हें जो है यदि सुनाई नहीं देगा तो इसे बोलने और भाषा का भी जो है कि समस्या इसमें आ सकती है। तो ऐसे बालकों को हम लोग श्रवण विकलांगता या फिर ऐसे व्यक्ति को हम लोग श्रवण विकलांगता व्यक्ति कहते हैं, ठीक है।
उसके बाद बात करते हैं दोस्तों शारीरिक बाध्यता। शारीरिक बाध्यता क्या होता है? फिजिकल डिसेबिलिटी। शारीरिक बाध्यता से तात्पर्य वैसे बालक जो शारीरिक रूप से योग्य नहीं है कि वो अकेले स्कूल जा सके, मतलब ऐसे बालक जो शारीरिक रूप से परिपक्व नहीं है या शारीरिक रूप से वो ऐसे बालक जो है हष्ट पुष्ट नहीं है जो जो है स्कूल जा सके, उन्हें किसी न किसी सहारे की आवश्यकता होती है। जैसे ऐसे बालक जैसे पोलियोग्रस्त, जन्म से टांगे खराब रहना, जिस कारण से ऐसे बच्चे स्कूल नहीं जा पाते हैं, ऐसे बालकों के लिए निम्न शिक्षा व्यवस्था की जानी चाहिए। मतलब ऐसे बालक जो होते हैं जैसे पोलियोग्रसित बालक हो गए या फिर टांगे जो है उसकी किसी प्रकार का प्रॉब्लम होता है तो उसको शरीर से संबंधित किसी प्रकार की समस्या होती है तो उसको हम लोग शारीरिक बाध्यता बालक कहते हैं, यानी कि फिजिकल डिसेबिलिटी बालक कहते हैं। ठीक है दोस्तों, हम लोग जो है यहाँ पे फिज यानी कि शारीरिक बाध्यता वाले बालकों को चार भागों में बांटे हैं। ठीक है, दृष्टि बाध्यता यानी दृष्टि विकलांगता भी बोल सकते हैं उसको हम लोग, फिर जो है उसको वाणी विकलांगता भी हो सकता है, फिर जो है उसके बाद हम लोग तीसरा में देखे थे, तीसरा में हम लोग देखे श्रवण विकलांगता और चौथा में देखे शारीरिक बाध्यता। ये हम लोग शारीरिक विकलांगता के जो है चार अलग अलग प्रकारों को देखे। अब हम लोग बात करेंगे मानसिक विकलांगता यानी दो नंबर पे मानसिक विकलांगता या फिर मानसिक दिव्यांग बालक। ठीक है, मेंटल डिसेबिलिटी कहते हैं। ठीक है, इसको हम लोग मेंटल डिसेबिलिटी कहते हैं। वैसे बालक जो मानसिक रूप से असमर्थ या मंदबुद्धि के होते हैं उसे हम लोग मानसिक विकलांगता बालक कहते हैं। मतलब जिसको मतलब समझने में समस्या आ रही है, किसी भी चीज़ को याद नहीं होता है, है ना, या फिर जो है जल्दी भूल जाता है, है ना, उसको तो यानी अधिक दिनों तक कोई भी चीज़ उसको याद नहीं रहता है, तो ऐसे बालकों को हम लोग मानसिक विकलांगता या फिर मंदबुद्धि बालक की श्रेणी में रखते हैं। तो ये भी एक प्रकार का विकलांग की गिनती में आएगा ऐसे बालकों को, मंदबुद्धि बालक या जिसको समझने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है या फिर समझने में उसको कठिनाई हो रहा है, उसको याद नहीं हो रहा है कोई चीज़, तो ऐसे बालकों को भी हम लोग विकलांग की गिनती में रखेंगे, श्रेणी में रखेंगे, यानी दिव्यांग की श्रेणी में ऐसे बालकों भी को भी रखना है। ठीक है, तो मानसिक रूप से विकलांग बालकों को दो श्रेणी में रखा गया, आप लोग याद रखेंगे। मानसिक रूप से दिव्यांग बालकों को दो श्रेणी में रखा गया, एक हो गया अधिगम असमर्थ यानी कि learning disability और दूसरा हो गया मंद बुद्धि बालक यानी मेंटल डिसेबिलिटी। ठीक है दोस्तों, आइए एक एक करके हम लोग देखते हैं अधिगम असमर्थ बालक क्या होता है। ठीक है, अधिगम असमर्थ बालक यानी लर्निंग डिसेबल, अधिगम असमर्थ बालक वैसे बालक होते हैं जिन्हें सीखने संबंधी कठिनाई होती है, यानी कि उसको उसको समझ में नहीं आता है, उसको सीखने संबंधी यानी लर्निंग संबंधी जो उसको क्या होती है, दिक्कत ही होती है। सीखने संबंधी जैसे सुनने, बोलने, समझने, वो पढ़ने लिखने संबंधी अपूर्ण योग्यता से होता है। ऐसे बालकों की शिक्षा व्यवस्था विद्यालय में करनी चाहिए, मतलब ऐसे बालकों को जो है शिक्षा व्यवस्था करनी चाहिए। अधिगम असमर्थ बालक जो होते हैं इसको सीखने में समस्या होती है, तो ऐसे बालकों को हम लोग अधिगम असमर्थ बालक होते हैं, ठीक है, कहते हैं। उसके बाद हम लोग बात करेंगे मंदबुद्धि बालक।
मेंटलिटी रिटार्डेड, वैसे बालक जो मानसिक रूप से कमजोर तथा जिसकी बुद्धि लब्धि सामान्य स्तर से कम होती है, ऐसे बालकों को हम लोग मंदबुद्धि बालक कहा जाता है। वैसे बालक जिसकी बुद्धि लब्धि जो है एक सामान्य बालक से कम मानी जाती है, यानी कि नब्बे से कम माना जाता है, जिसकी बुद्धि लब्धि नब्बे से अगर कम मानी जाती है तो ऐसे बालकों को हम लोग मंदबुद्धि बालक की श्रेणी में रखते हैं। ऐसे बालकों को भी जो है समझने, लर्निंग करने में किसी प्रकार की जो है दिक्कतें उत्पन्न होती है, तो ऐसे बालकों को हम लोग मंदबुद्धि बालक कहते हैं और ऐसे बालकों को हम लोग विकलांग की श्रेणी में रखेंगे। तो दोस्तों इसी तरह जो है आज हम लोग बात करें दिव्यांग के प्रकार, दिव्यांग के प्रकार को देख लीजिए। इससे पिछले वीडियो में हम लोग दिव्यांग को देखे थे, यानी कि कौन कौन से बालक दिव्यांग होते हैं, इस पर हम लोग बात किए थे। फिर हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में, नहीं, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि दिव्यांग बालकों की शिक्षा व्यवस्था किस प्रकार करनी चाहिए, ठीक है। तो वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट देखेंगे कि शिक्षा व्यवस्था जो है दिव्यांग बालकों को किस प्रकार देना चाहिए ताकि ऐसे बालक जो अपने आप को असहज यानी असमर्थ महसूस ना करें, ठीक है दोस्तों। इसी तरह मेरे चैनल पर बने रहे। फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक।